Welcome back to your channel guys, आप देख रहे हो मेरा चानल, EK Lifestyle Videos और मैं हूँ अमन और आज मैं बात करने वाल हूँ, आपको बता हुआ कुछ ऐसे टिप्स जिसके वह से आप अपनी बैटरी लाइफ बहुत अद तक इंप्रूफ कर सकते हो आप जादा सज़ादा juice अपने बैटरी से निकल सकते हो या जादा सब्सक्राइब जो आपकी बैटरी में एक्स्टा पावर बचा है उसका फुल यूटिलाइज कर सकते हो उसका पोटेंचल बाहर निकल सकते हो क tane्किन एसा कुछ भी नहीं यह बेसिक करता है आपके बैग्राउंड में रण करता है और is a डीटरी को और ज्यादा रिडीस करके इसलिए एसे कोई भी एप्स भाइन हो आपके को हुग करेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं है, सेकेंड पॉइंट पर नहीं है, अगर आपको चाहिए कि आपका फोन दिन बर लास्ट करें, आप ओफिस जाते हो, भार कॉलिज जाते हो, फोन ज्यादा लास्ट नहीं कर रहा है, तो हमेशा अपना फोन पावर सेंग मोड पर रखना सीखिए, ज् के एप्स बैक्ग्राउंड में रन नहीं होने देगा, इस से जादा कुछ भी डिफरेंस नहीं आता है, जाद सादा वो थोड़ी बहुत स्क्रीन वगरा ब्राइटनेस रिद्यूस करेगा, बस इसको यूज़ करना सीखिए, थर्ड अगर मैं पॉइंट पर आओ तो वो एक रिडियूस होने लगती है फोन की, उसकी बैटरी लाइफ जाती है, नमबर औफ साइकल बढ़ते हैं, उसकी विज़े से उसकी बैटरी लाइफ और कम होती है, आप सीधे सीधे अपना फोन ट्राय करें किया आप अल्मोस्ट 20% के नीचे ना जाने दे उसकी बैटरी हर एक charge करने पर आपका battery का cycle दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है जिसकी वज़े से उसकी life और उसके cells उतने ही मरते जा रहे हैं दिन पे दिन ले उससे क्या होगा आप कितना भी use करो max-to-max एक battery की life रहती है वो कुछ time बाद अपनी लाइफ छोड़ने लगता है या उसके लाइफ कम होने लगती है वह बैटरी है उसके अंदर सेल्स रहते हैं इसलिए आप जाए साधा यह कोशिश कर सकते हो कि आपके नमबर अफ साइकल्स कम हो थर्ड अगरना अपने पॉइंट और वह थर्ड पॉइंट बहुत एक हेवी डूटी है अपसे अफिर जब गेम्स केलते हैं इसे मेरे गेमर्स के लिए और जो लोग इगल्ती करते हैं वह मत करना गेमर्स स्पेशली क्या करते है फोन चार्जिंग पर लगाते हैं वोट पबगजी और ऐसे जो हैवी इंटेंसिव ग्राफिक्स वाले गेम्स आप उस फोन को चार्ज कर रहे हो तो उसके बैटरी पे और ज्यादा स्ट्रेस आ रहा है और ज्यादा हीट बिल्डप हो रही अंदर उसकी वज़े से आपकी बैटरी लाइफ पर बहुत ज्यादा फरक पड़ता है ये गलती भूल के भी लाइफ में मत करना जितनी बार आप इसा कर रहे हो आप अपनी बैटरी को और ज्यादा उसकी लाइफ रिडियूस कर रहे है फूर पॉइंट पर अगर मैं आओ एक आपको मेरा टिप रहेगा कि आप जबी भी फोन चार्ज करते हैं पॉसिबली उसका कवर या बैक कवर जो आपने लगा के रखा है वो निकाल ना जब बैटरी चार्ज होती है तो वह स्लाइट सा हीरड को होता है तो वोस्टित को डिसीपेट होने में आ निकलने के लिए जाजा चाहिए लेकिन जब आप उसके कवर लगा के रखते हैं तो जो हीट रहती है ना वह फस्ट जाती है वह फोन निकरocyorm चार्ण算म कर दीज वह पॉलिथे या फिर एक ऐसा एंपर उस जेसा अपने भैक साइड पर लगा लिते हैं यह आपको लगता है कि आपका फॉन का लिख्साइट करेगा अब जाब घिर रहा है फॉन ये लेकिन साथी साथ यै क्या करेगा आपके फॉन पर जोग बैक से ही तोacey चalaley तो यह heat easily आपके atmosphere में निकल नहीं पाती है, transmit नहीं हो पाती है, वो उस, वो जो screen guard लाकर रखा है, आपने उसके वहाँ पर फसती है, जिसकी वज़े से बैटरी पर और जादा स्ट्रेस हाता है, heat जादा build-up होती है, heat निकल नहीं पाती है, जिससे आपकी बैटरी के लाइफ औ आपकी बैटरी लाइफ पर बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा जिसके वज़े से आपकी बैटरी लाइफ दिन पर दिन इंप्रूब होगी, यनि कि अगर आप एक दिन में सपोस्कर अगर आपका फोन 6-7 गंटे लास्ट कर रहा है, तो पॉसिबिलिटी यह है कि वो फ पॉसिबल हो आपको इतना जादा मैटर नहीं करता है, अपनी फोन के डिस्पले को 720D करना सीखिए है किए अगेन जो लोग गलती करते हैं, अपने फोन के अडेप्टुव डिस्पले को बन करते हैं यह घौप को अपने फोन को आपका पैसा ने ते ला अप को कि रहता है, इसको on ही रखना चाहिए हमेशा, उसके विसे होता ही है, जो आप इसको on पर रखो तो फोन आटमाटिकली सनलाइट के अकॉर्डिंग अपनी ब्राइटनेस चेंज करता है, अगर आप इसको off पर रखोगे ना तो क्या होगा, जादा से यादा बैटरी आपकी कंजीम होगी, इसको on पर रख दीजे, इसको on पर रख दीजे, इसको विछ से होगा हिए कि आपका फोन का डिस्प्ले ब्लाक कलर का हो जाएगा, जादा से जादा फोन को कलर्स डिस्प्ले नहीं करने पड़ेगी, जिसकी वजह से उसकी बैटरी बचेगी, तो अगर पॉसिबल होता है, आपको जारा इतना मैटर नहीं करता है, तो अपने फोन को नाइट मोड में रखिए हमेशा, स्क्रीन रिजलूशन पर आते हैं, अगली चीज पर में आता है, वह स्क्रीन रिजलूशन, अब सेटिंग्स में जाके, आपको करना कुछ नहीं है, बिसिकली अपने फोन की सेट स्क्रीन टीप हो जाएगा, और आपकी बैटरी लेफ और बड़ेगी, अब यह इक और बोनस पॉइंट आपको बताऊंगा, जो बहुत सारे लों गल्ती करते हैं, अपना स्क्रीन टाइम आउट, स्क्रीन टाइम आउट को मैक्स टीमक्स 30 सेकेंड पर ही रखिए, उससे हो बडेनट, सेलपन लेखो कि लिए आपको अख़न कि राखिए, आपको फोन का दिस्प्वें राख्ते हो तो आपको एक बोनस टीपियर हो एगगी का फोन का द्रत हुपिले हो एक लाइट साहे बैग्रां उमत रखते वे एक आफासर डाक सा बैक्डाण अपना जूग करने पड़िये और उतना ही सवाथ क्यों आपका का प्पाल प्रिप Cam Smith lors करने के अपका सब्सक्राइब करतेहं करतें कि आपने एक्षुल चॉर्जार से ना चार्ज करतेoqueं अपका जाझता जहाता है वह सबसे बेस्ट रगता है आपके फोनके साथ हर 400 के अलमॉस्ट जो रेटिंग रेतिर आपकी रहता है वो रहता है वो और अलग है तो यह गलती मात करना क्या कोई दूशरे charger से charge करो चैनली जैसे स्पेशनली बहुत सारे बिलों क्या करते है कि normal दुकानों से जाके Bernal BIG और इनलाइन पी चाहजर बहुतास तेकि पूछ मिलते है वह Dri based option अगर आप הכ आप एक नौब उत्फज़ता वालों लेने जा रहे होondर पर आपको 3400 ने भी आपके फोन के साथ जो अक्चुल चार्जर आता है वही मैच करती है अगले और लास पॉइंट आओं में ये भी एक रहेगा जी गलती आपको नहीं करनी है आपको एक राविल करते हैं वोगरा तब पावर बैंक यूज करते हैं पावर बैंक एमर्जनसी के टाइम यूज करन वो आपके बैटरी पर स्ट्रस डालता है वो आपके फोन के बैटरी कई हद तक डाउन भी कर सकते हैं आपकी फोन की जो बैटरी की लाइफ रहेगी वो धीरे-धीरे कम करेंगा पावर बैंक ये बहुत सी ये बात जो है बहुत सारे लोगों को नहीं समझती है या बहुत सा अपरिप जाना में रहाई दना गेहा एंने अंग एक पने मेंहाँ ने आपको सब्सक्राइब होरा हुतीजी को सबसाइबुकन बार कम चोब करेंद्ट नहीं आप आपका डेटा भी बचेगा आपकी बैटरी भी बचेगी और साथी साथ आपको नोटिफिक्शन सोगा नहीं आएंगे ये चीज होगी बट चलता एतना बैटरी के साथ आप अपना कॉम्परमाइज कर सकते हो तो ये था मेरा आज की वीडियो के बैटरी से लेटेड कुछ अगर आपको वीडियो पसंद आया हो आपको इंफॉर्मेटिव लगाओ तो मेरी वीडियो को लाइक दीजेगा चैनल को सब्स्राइब की जो देखते रही है आपका चैनल एक लाइक सब्सक्राइब वीडियो अगर आपको अगरżyां